हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि अभी मैं कल ही बोला था कि बहुत से अफवाहें चल रहे हैं सिक्स फेज़ को लेकर के, लेकिन आप लोग अफवाहों पर ध्यान न दें और केवल अपने प्रिपरेशन पे फोकस करें। जब जो होना रहेगा हो जाएगा। और मैं ये बोला था कल परसों में कोई ना कोई नोटिस ज़रूर आ जाएगा, और अगर नोटिस नहीं आता है तब भी मैं कहीं से कंफर्म करके आपको इन्फॉर्म ज़रूर कर दूंगा कि क्या होने वाला है, एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा या नहीं होगा। वैसे मैं आपसे हमेशा यही कह रहा हूँ कि आप लगातार केवल प्रिपरेशन करें, एग्ज़ाम डेट्स के पीछे न भागें। और मैं कल ही बोला और आज नोटिस भी आ गया फ्रेंड्स, यानी कि अब सभी लोग का अफवाह अफवाह पूरा साबित हो चुका है पूरी तरीके से, और जो भी आपके मन में डाउट था वो खत्म हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं अभी कल भी बोल रहा था कि आप लोग इन अफवाहों के पीछे ना पड़े, केवल अपने एग्जाम पे ही फोकस करें और आप ये मान के चलिए कि आपका सिक्स फेज के first day first shift, first shift में ही आपका एग्जाम हो जाएगा और एग्जाम पोस्टपोन होने वाला नहीं है। मैं यही आपसे बोला था कि आप यही मान के चलिए कि 30 मार्च को ही एग्जाम स्टार्ट हो सकता है या फिर 31 मार्च को एग्जाम स्टार्ट हो सकता है। ठीक है, मैं दो डेट आपको दिया था, मैक्सिमम चांस इकतीस, इकतीस मार्च का लग रहा है, क्योंकि 30 को थोड़ा सा कम चांसेस है, क्योंकि 29 को होली पड़ रहा है, तो एक दिन छुट्टी हो जाती है, मैंने ऐसा आपसे कहा था। ठीक है, और अब आज ऑफिशियल नोटिस आ चुका है फ्रेंड्स। अब जिनके मन में भी ये कन्फ्यूजन था कि एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, तमाम तरह के रीज़न लोग दे रहे थे। ठीक है, जैसे कि मैं कल भी एक्सप्लेन किया था कि इन सब का रीज़न कोई खास इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, बट जो भी होगा ऑफिशियल आएगा तभी विश्वास हो पाएगा। तो फ्रेंड्स, ऑफिशियल नोटिस इससे रिलेटेड आ चुका है, जिसमें फिफ्थ फेज वालों के लिए भी है इन्फॉर्मेशन और सिक्स्थ फेज वालों के लिए भी इन्फॉर्मेशन है, यानी दोनों लोग के लिए एक साथ इन्फॉर्मेशन आया है। बस आपको समझने की ज़रूरत है। ठीक है, अगर आप समझ जाएंगे तो आपको कभी कोई कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा, कोई डाउट नहीं रहेगा कि ये कैसे दोनों लोगों के लिए नो-, नोटिस एक साथ आया है। तो मैं आपको समझाऊंगा नोटिस के साथ। ठीक है, नोटिस पढ़ूंगा, उसमें ऑटोमेटिक आपको क्लियर हो जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और कैसे कह रहा हूँ, कैसे मेरी कल वाली बात फिर सही हो गई। ठीक है, मैंने कल क्या कहा था मैं सब बात बताऊँगा। ठीक है, तो पहले हम नोटिस देखते हैं फ्रेंड्स, नोटिस में क्या लिखा हुआ है, फिर हम आगे चर्चा करेंगे क्या है इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ क्या लिखा हुआ है, the C B T one examination for NTPC graduate and undergraduate categories against CEN 01 2019 for fifth phase from 4 March 2021 to 27 March 2021 was already scheduled and published by RRB's wide notice dated 23 February 2021. Second में क्या लिखा है, as per order number F thirty five zero nine two thousand twenty second C two date 19 March 2021 issued by Madhya Pradesh state government, lockdown has been imposed in Bhopal, Indore and Jabalpur on twenty first March 2021 in order to curb and prevent spread of Covid cases. तो इसी को लेकर के आप लोग कंफ्यूज थे कि कहीं हमारा एग्ज़ाम पोस्टपोन ना हो जाए। तो मैं कल भी बोला था फ्रेंड्स, ऐसा चांस नहीं दिख रहा है क्योंकि रेलवे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है। तो अब कोविड की वजह से लेट नहीं होगा या फिर किसी इलेक्शन की वजह से लेट नहीं होगा।
और किसी एग्जाम के से भी लेट नहीं होगा। मैं बार बार आप लोगों को एक्सप्लेन कर चुका हूँ बहुत पहले ही, चाहे कोई इलेक्शन हो या फिर कोई एग्जाम हो, सब कुछ रेलवे मैनेज कर लेगा। ये पहली बार ऐसा नहीं हो रहा कि एक साथ दो तीन एग्जाम होंगे, हमेशा होते हैं, आप खुद जानते हैं, आप लोग के खुद एग्जाम्स क्लैश कर जाते हैं कभी कभी, ये खुद जानते हैं। तो कोई अदर एग्जाम हो रहा है या फिर कहीं कोई इलेक्शन हो रहा है या फिर अब कोविड का जो सिचुएशन आ गया, लॉकडाउन आ गया, तो भी इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। मैंने कल ही आपको क्लियरली बताया था और यहाँ भी अब ऑफिशियल नोटिस में साफ साफ आ चुका है। मैं आपको कल ही बोला था कि मैं कल शाम तक कोई ना कोई आपको एग्जैक्ट न्यूज़ दूंगा कि यहाँ एग्जाम वाकई पोस्टपोन होने जा रहा है, जैसे कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं। तो फ्रेंड्स अब एग्जाम पोस्टपोन नहीं हो रहा है, जैसे कि मैं कल भी बोला था। मैं कल भी आपसे यही कह रहा था कि आप लोग केवल अपने प्रिपरेशन पे फोकस करें, अदरवाइज़ आप ही का नुकसान हो, किसी और का नुकसान नहीं होगा। क्योंकि मैं कल भी आपसे यही कहा था कि रेलवे हमेशा सरप्राइज़ करता है। आपने देखा था फर्स्ट फेज में कैसे क्या हुआ था, ठीक है। डायरेक्टली अचानक 28 दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट करा दिया गया था, जबकि नोटिस कोई नहीं दिया, केवल प्रेस कॉन्फ्रेंस के बेस पे कराया गया था, आपको मालूम होगा, ठीक है, जिसपे किसी को विश्वास नहीं हो पा रहा था, मुझे बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा था और मैं लगातार आपसे यही कह रहा था अट्ठाईस दिसंबर से एग्जाम नहीं होगा, बट ऑटोमेटिकली रेलवे एग्जाम करा दिया, यानी सरप्राइज कर दिया सभी लोगों को, ठीक है। तो आप खुद सोच सकते हैं कि रेलवे कभी भी कुछ भी कर सकता है, इसलिए मैं तभी से लगातार बार बार आपसे यही कह रहा हूँ कि कभी किसी के बहकावे में ना आए, क्योंकि रेलवे जो है कभी भी कुछ भी कर सकता है बिना पहले से इन्फॉर्म किए, ठीक है। वहाँ पे क्या था, केवल प्रेस कॉन्फ्रेंस के बेस पे था, ठीक है, इसलिए विश्वास नहीं हो रहा था, क्योंकि ऐसे प्रेस कॉन्फ्रेंस कई बार हो चुके थे और कई डेट्स दिए जा चुके थे। पहले बोला गया था पंद्रह दिसंबर से एनटीपीसी होगा, बट एनटीपीसी पंद्रह दिसंबर से नहीं होगा, पंद्रह दिसंबर से आपका मिनिस्टर एंड आइसोलेटेड कैटेगरीज का एग्जाम हो गया। उससे पहले भी सितंबर में डेट दिया गया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, सितंबर में आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, तेरह सितंबर पंद्रह सितंबर कुछ बताया जा गया था, ठीक है। तो फ्रेंड्स वहाँ भी एग्जाम स्टार्ट नहीं हुई, इसलिए वहाँ पर मतलब लगातार डाउट बन रहे थे कि ये लोग कुछ भी बोल सकते हैं और उसे नॉर्मली लोग बोलते रहते हैं, क्योंकि ये लोग तो दो हज़ार उन्नीस से फॉर्म पर तब से बोल रहे हैं कि जून में एग्जाम होगा, जुलाई में एग्जाम होगा, अगस्त में एग्जाम होगा, सितंबर में एग्जाम होगा, तब से लगातार बोल रहे थे, इसलिए विश्वास नहीं हो रहा था। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि जब तक ऑफिशियल नोटिस ना आ जाए तब तक आप विश्वास ना करें, ठीक है। लेकिन अब आप ऐसे सिचुएशन में आ चुके हैं, फंस चुके हैं रेलवे की तरफ से कि अब ऑफिशियल नोटिस का आप वेट भी नहीं कर सकते हैं। अब आप यही मान के चलेंगे कि सबसे पहले मेरा एग्जाम होगा, क्योंकि अगर आप उम्मीद करेंगे कि ऑफिशियल नोटिस आपको कोई मिलने वाला बीस दिन पहले, पच्चीस दिन पहले, तो रेलवे अब ऐसा करने वाला नहीं है। रेलवे सबको सरप्राइज़ कर दे रहा है, ठीक है, अचानक कोई काम कर रहा है। इसलिए मैं आपसे कल बोला था कि जो भी अफवाह फैल रही है, अगर इनके सच भी हो जाता है तो भी आपको उससे कोई मतलब नहीं है, आपको केवल अपने प्रिपरेशन पे फोकस करना है, क्योंकि अगर सच भी हो जाएगा, अगर आप प्रिपेयर रहेंगे तो क्या आपका नुकसान हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए बाई चांस अफवाह अफवाह ही साबित हो गया और आपने प्रिपरेशन नहीं की, इनकेस लेट कर दिया अपने प्रिपरेशन, तो फिर किसका नुकसान होगा, आप ही का नुकसान होगा। इसलिए मैं फ्रेंड्स आपसे कह रहा था कि आप लोग यही मान के चले कि आपका सिक्स फेज अपने टाइम पे होगा, यानी कि थर्टी या thirty first March exam start हो जाएगा और आपका एग्जाम जो होगा सिक्स फेज के फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में पड़ सकता है, ठीक है। मैंने ये भी बोला था सिक्स सेवन्थ फेज के भी चांसेस हैं, अभी भी चांसेस दिख रहे हैं फ्रेंड्स सेवन्थ फेज के, क्योंकि आप जान रहे हैं कि सेंटर्स काफ़ी कम मिल पा रहे हैं इस समय, तो हो सकता है सेवन्थ फेज भी रेलवे को कराने पड़ जाए और अभी बहुत से एब्सेंट कैंडिडेट्स पड़े हुए हैं, इस वजह से सेवन्थ फेज के चांसेस बने हुए हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं नोटिस में क्या लिखा हुआ है।
जैसा कि सेकंड में हमने देखा क्या लिखा है, as per order number F thirty five zero nine two thousand twenty second C two date nineteen March two thousand twenty one issued by Madhya Pradesh state government, lockdown has been imposed in Bhopal, Indore and Jabalpur on twenty first March two thousand twenty one in order to curb and prevent spread of COVID nineteen cases. यानी यहाँ बात किया जा रहा है लॉकडाउन लग चुका है, ठीक है, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को ये बताया जा रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी की वजह से आप लोग परेशान थे, लेकिन आगे क्या लिखा हुआ देखिए थर्ड में, in terms of item number two, यानी जो नोटिस में सेकंड नंबर पे दिया गया उसके बारे में बात हो रहा है। और फ्रेंड्स ये कैसे फिफ्थ फेज सिक्स फेज दोनों के लिए आप खुद समझ गए होंगे अब तक, क्योंकि जब फिफ्थ फेज में देरी नहीं हो रहा है सिक्स फेज में भी देरी नहीं होगा, जैसा कि मैं कल भी आपसे बोला था कि केवल आप प्रिपेयर्ड रहें, ठीक है, बाकी डेट्स के छोड़ दीजिए कि डेट्स तो रेलवे के हाथ में है, ठीक है। तो क्या लिखा है थर्ड में, in items sorry in terms of item number two of the above letter all pre-scheduled examinations will be conducted as per the planned program। तो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि जैसा कि आप देख रहे हैं आइटम नंबर टू में जो लिखा हुआ है उससे कोई यहाँ हमें मतलब नहीं, यानी कि शेड्यूल जो हुआ है एग्जाम वो अपने टाइम पे ही होगा, अपना जो शेड्यूल पहले से बना हुआ हो वो उसी शेड्यूल पे एग्जाम होगा। भले आइटम नंबर टू, टू में आप देख रहे हैं कि लॉकडाउन है, बट इसका इफेक्ट हमारे एग्जाम पे नहीं पड़ेगा, यहाँ इसका मतलब यही है, यानी कि लोग जो शेड्यूल कर लिए हैं वो उसी अकॉर्डिंग चलता जाएगा, ठीक है। यानी कि सिक्स्थ फेज अगर तीस इकतीस मार्च से स्टार्ट होना तो होकर के रहेगा, ठीक है। सत्ताईस मार्च तक ये जा रहा है तो अट्ठाईस चांसेस तो नहीं बन रहे क्योंकि उनतीस को होली है, फिर तीस को भी कम चांस दिख रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उनतीस को होली तो एक दिन थोड़ा गैप लेंगे उधर भी, ठीक है। तो थर्टी फर्स्ट मार्च को ज़्यादा चांस बन रहा है, इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि आप लोग अपने यही मान के सिक्स फेज वाले जो सिक्स फेज का वेट कर रहे हैं उनका फर्स्ट डे फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम पड़ सकता है, उसी को आप लोग टारगेट मान के चले, ठीक है। और आप थर्टी फर्स्ट या थर्टी को भी टारगेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप एक दिन पहले हो जाएंगे तो आपका नुकसान होगा, फायदा ही होगा, ये मैं आपसे कल बोल रहा था, ठीक है। जब साफ साफ कह दिया गया है जो फिफ्थ फेज था वो अपने टाइम पे होगा, भले लॉकडाउन लग गया है। यहाँ केवल एमपी लिखा गया, लॉकडाउन और भी जगह लगे हैं, पंजाब में भी लगे हैं, महाराष्ट्र में भी लगे हैं, ठीक है। तो इसका इफेक्ट आपके रेलवे के एग्जाम्स में नहीं पड़ेगा और ना ही कोई रोकेगा। जैसा कि मैं बहुत पहले आपको बताया था कि अगर कहीं लॉकडाउन लग जाता है तो भी आपका एग्जाम कंटिन्यू होगा, आपके एग्जाम पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बस क्या होगा, अगर पुलिस रोकेगी तो आपको अपना एडमिट कार्ड दिखाना होगा, मैं आपको पहले भी बोला था, और सेम सिचुएशन यहाँ भी आ गया है, ठीक है। तो आगे क्या लिखा हुआ है फोर्थ में, देखिए फोर्थ नंबर पर, hence C B T one exam scheduled on twenty first March 2021 in Bhopal, Jabalpur and Indore will be held as per the notice dated 23 February 2021। यानी कि इस प्रकार देखा जाए तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि जो भी ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को एग्जाम शेड्यूल किया गया इंदौर, भोपाल और जबलपुर वगैरह में, वो सब अपने प्री शेड्यूल पे ही होंगे, यानी कि जो पहले शेड्यूल किया गया उसी डेट पे एग्जाम होंगे, उनमें कोई चेंजिंग नहीं होगा, ठीक है। और ऐसा ही मैं सिक्स फेज वालों के लिए भी कह रहा हूँ, वो लोग परेशान ना हो, एग्जाम उनका टाइम पे ही होगा, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ है, Candidates are advised to carry e-call letter and valid photo identity card to the, their respective exam venues for attending the CBT. Candidates should strictly follow all the COVID-19 protocols like wearing face mask, maintaining social distance, using hand sanitizer, etc.
आपको पहले ही मालूम है, बता चुका है बात कि फर्स्ट सेकंड फेज़ में लोग बोले थे इन सब चीज़ के लिए फेस मास्क और सैनिटाइजर वगैरह, फिर थर्ड फोर्थ फेज में लोग भूल गए क्योंकि कोरोना उस टाइम कम हो गया था गवर्नमेंट नज़र में और मीडिया के नज़र में, ठीक है। और रियलिटी क्या है कोई नहीं जानता है। और अब फिर से बढ़ने लगा, इसलिए फिफ्थ फेज में उन्होंने फिर से स्टार्ट कर दिया कि फेस मास्क होना चाहिए, हैंड सैनिटाइजर होना चाहिए और सब होना चाहिए, ठीक है, जो पहले नहीं था। थर्ड फेज फोर्थ फेज में ऐसा नहीं लिखा जा रहा था। आगे क्या लिखा हुआ है, candidates can you can use help desk facility for seeking any clarifications in this regard and visit RRB official websites for further updates. Chairpersons, Railway Recruitment Boards, date 20 March 2021। देखिए ऊपर का क्या लिखा है, conduct of CBT in cities Bhopal, Indore, Jabalpur and of Madhya Pradesh on 23 March 2021 lockdown day, यानी 21 को लॉकडाउन पड़ रहा और, और एनटीपीसी का एग्जाम भी। इस वजह से इन्होंने क्लैरिफिकेशन दे दिया पहले ही, ताकि आपको कोई डाउट न रहे और आपका एग्जाम अपने टाइम पे ही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारी जानकारी मिल गई होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।